Hey guys good morning welcome back to my new vlog. आज की इस वाले वीडियो में बाबा हमें बताने वाले हैं कि sankashti Ganesh chaturthi कब है, कब मनाई जाएगी और कैसे मनाई जाएगी। तो वो सारी की सारी जानकारी आपको बाबा देने वाले हैं। बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है, तो पूरी वीडियो को एंड तक देखना।
बोलो गणेश जी महाराज की जय। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपेत्यजम्बोफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। विघ्नेश्वराय वरदाय सुरप्रियाय लंबोदराय सकलाय जगद्धिताय नागाननाय श्रुतयाज्ञविभूषिताय गौरीसुताय गणनाथ नमो नमस्ते। संकटी श्री गणेश चतुर्थी व्रत इस वर्ष माघ कृष्ण चतुर्थी सोमवार दिनांक 29 जनवरी 2024 को मनाई जाएगी। sankashti Ganesh chaturthi में क्या करना चाहिए, कैसे व्रत करना चाहिए, क्या भोग लगाना चाहिए, पूजन की विधि। संकटी चतुर्थी के व्रत जो भी मनुष्य करेगा, स्त्रियाँ करेंगी, मनुष्य करेगा, वह प्रातःकाल स्नान आदि करने के बाद, सूर्यार्घ्य देने के बाद श्री गणेश जी की पूजन की समस्त सामग्री लेकर के गणेश भगवान का दुर्वार्चन करें। 108 दुर्वार्चन करने से गणेश जी अधिक प्रसन्न होते हैं और गुड़ और तिल के लड्डुओं के भोग लगाने से उस मनुष्य की आयु में वृद्धि होती है और तिल और खोआ के लड्डू लगा, भोग लगाने से लक्ष्मी का आगमन होता है। गणेश जी का विधिवत षोडशोपचार पूजन करना चाहिए, संकल्प करना चाहिए। सर्वप्रथम शुद्ध बैठ करके गायत्री का स्मरण करते हुए, इसके बाद स्वस्तिवाचन, मांगलिक श्लोक, गणेश जी का ध्यान करें, गणपत्य शीर्ष का पाठ करें।
गणेश गायत्री का उच्चारण करे। एक दंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात। इस मंत्र को बोलते हुए दुर्वार्चन करे 108 मंत्र का। दुर्वार्चन करने से गणेश जी महाराज बहुत प्रसन्न होते हैं। स्नान सर्वप्रथम पंचामृत से स्नान, शुद्ध जल से स्नान, वस्त्र, जनेऊ, चंदन, रोली, चावल, कलाया, बिल्लपत्र, दुर्वार्चन, पुष्पार्चन करने के बाद वस्त्र इत्यादि सिंदूर का लेपन करे। फिर भोग लगाए, यथाशक्ति भोग लगाए, तिल के और गुड़ के लड्डू अथवा खोआ या तिल के लड्डू। भोग लगाने के बाद नैवेद्य का मंत्र बोले। इसके बाद पुनः गणेश जी महाराज की आरती करें। आरती करने के बाद भगवान को आरती अर्पण करें। अपने संपूर्ण परिवार में गणेश जी की आरती उतारे, आशीर्वाद ले गणेश जी की प्रार्थना करे, पुष्पांजलि अर्पण करे। कुछ भी नहीं, ओम एकदंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि, इस मंत्र को बोल करके गणेश जी को पुष्पांजलि अर्पण करें। पुष्पांजलि अर्पण करने के बाद क्षमा प्रार्थना करें। क्षमा प्रार्थना के बाद जो है परिक्रमा लगाए, गणेश जी महाराज की परिक्रमा लगाए। एक चंड्या रवे सत्रम त्रसा कुर्याद विनायके, तीन परिक्रमा जो है गणेश जी की महाराज की लगानी चाहिए। एक चंड्या माँ भगवती की एक परिक्रमा, रवे सप्तम सूर्यनारायण के साथ, एक चंड्या रवे त्रसा कुर्याद विनायके, तीन जो है गणेश जी की, हरे चत्रसह कर्तव्या, भगवान विष्णु की कृष्ण की चार परिक्रमा लगानी चाहिए। शिवस्यार्घ प्रदक्षिणा, भगवान भोलेनाथ बाबा की अर्ध परिक्रमा लगानी चाहिए। इस प्रकार से परिक्रमा के बाद साष्टांग दंडवत करे गणेश जी महाराज को, जयकारा की ध्वनि करे, क्षमा प्रार्थना करे। इस प्रकार से sankashti Ganesh chaturthi का व्रत का पूजन करना चाहिए। करने से उत्तम फल प्रदान होता है। गणेश जी महाराज बहुत प्रसन्न होते हैं, सारे विघ्नों को हरण करने वाले हैं। उस मनुष्य के सारे विघ्नों को हरण कर लेते हैं, सुख समृद्धि प्रदान करते हैं। इस प्रकार गणेश जी की पूजन के बाद प्रार्थना करके भगवान को क्षमा याचना करे और जयकारा लगाए। बोलो गणेश जी महाराज के जय।